हेलो एवरिवन ये आपकी नवीन शिक्षा अर्थी बाल हिंदी व्याकरन कक्षा पांच की बुख है ये आपकी हिंदी व्याकरन की बुख है इसमें हमने पढ़ा था पार पार बीज विराम चेहन है ना इसको आपने टलम के माध्यम से समझा आप लोग में बुक रेडिंग क किया आप लोग को समझ में आ गया होगा आज हम करेंगे बुक वर्क पुस्तक कारिये जो आपके प्रिस्ट कमांग 89 में है ठीक है चलिए इसको देखते हैं आओ अभ्यास करें विराम चेहनों की सामने उनका नाम लिखो यहाँ भी विराम चेहन दिये हैं इसकी सामने हमको उसका नाम लिखना है ठीक है चलिए पहला वाला ये क्या है विस्मियादी बोधक चिहन ये प्रश्ण सूचक चिहन ये कोस्टक ये अल्प विराम ये पूर्ण विराम और ये उद्धरन चिहन ठीक है चलिए नमबर टू देखते हैं क्या है निमनलिखित वाक्यों को उचित विराम चिन लगा कर दोबारा हमको लिखना है का वाला जीवन में सुख दुख तो लगे ही रहते हैं तो जीवन में सुख ये कौन सा विराम है भई ये आपका है योजक चिन है न तो जीवन में सुख दुख इस दोनों को जोड़ने के लिए हम योजक चिन का उपयोग कर रहे हैं सुख दुख तो लगे ही रहते हैं अब हम आएंगे प्रिष्ट कमांग 90 में चिक्कें खवला क्या है अध्यापिका ने बताया पृत्वी गोल है तो इसको क्या करेंगे अध्यापिका ने बताया अल्पविराम पृत्वी गोल है पूर्ण विराम गवला राधा ने पूचा तुम कहां जा रही हो राधा ने पूचा अल्पविराम और तुम कहां जा रही हो वैसे के वैसे लिखने के लिए हम यहाँ पे उधरन चिननर लगाए हैं घावला मैं सुभा नाष्टे में दूद अंडा और एक फल लेता हूं अंगवला गंगा यमुना ब्रह्म पुत्र कृष्ण और कावेरी भारत की प्रमुक नदिया हैं गंगा की बाद अलप विराम यमुना की बाद अलप विराम ब्रह्म पुत्र की बाद अलप विराम क्रिश्ण और कावेरी भारत की प्रमुक नदिया हैं पूर्ण विराम ठीक話 लास्ट वला भी देखते हैं चबला वाह तुम्हारी पोशाग बड़ी सुंदर लग रही है वाह में हम विस्मयादी बोधक लगा है तुम्हारी पोशाग बहुत सुंदर लग रही है पूर्ण विराम तो आपने ये देखा हमने विराम चिन्न को उप्योग करके वाक्तियों को पूर्ण किया है आप Okay!